नमस्कार दोस्तो दिली सिविल डिफेंस वालों के लिए बहुत जबर्दस खुशकबरी आई है दोस्तो दिली के जो इन्वायर्मेंट मिनिस्टर है गोपाल राई जी उन्होंने अनौन्स कर दिया है कि 100 इंटरसेक्शन्स पे दिली सिविल डिफेंस के वोलंटियर डिप्लो के जाएंगे तो आपके लिए इतनी जबर्दस खुशकबरी है दोस्तो क्योंकि अगर आप दिली सिविल डिफेंस में जाना चाते हैं तो आपके लिए भूस सुनेरा वसर आ गया है तो मैं आज इस वीडियो में बात करूंगा बेसिकली आपको एपलाई कैसे करना है सेलरी एज जो जो क्राइटीरिया है PCC कैसे करनी है सारे कोशन्स को आज हम इस वीडियो में एक दम किलियर आउट कर लेंगे तो अपने चैनल को लाइक करो सस्क्राइब करो वीडियो को शेर कर देना दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद मैं प्रोमिस करता हूं आपको कोई औ हम सारी चीजे के लिए राउट कर देंगे चले स्टार्ट करते हैं तो देखें दोस्तों यह आपने देखा होगा न्यूस पेपर में काफी आया था तो इसमें बताया गया था कि पहला पॉइंट था भारत का नागरिक होना चाहिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं त जितनी भी क्वालिफिकेशन थी, मिनीमम 18 है इसके बाद हम तीसरी क्वालिफिकेशन पर चलते है, प्राइमरी स्टैनर तक होनी चाहिए अब दोस्तों, इंडिया के एजुकेशन सिस्टम में प्राइमरी 2 पार्स में डिवाइड है एक तो लोईर प्राइमरी एक अपर प् आकि आप clear out खुद कर सकते हैं notification को पढ़के या इसको सर्च करके google करके तीसरी बात पा जाते है अपना इसमें जो main बात है mentally और physically fit होना चाहिए यह आप देख सकते हैं कि mentally और physically fit इन्होंने इसका क्या मतलब होता है देखिए आप sound mind होने चाहिए आप consider ऐसे नहीं करने चाहिए कि आप physically fit नहीं है आपको physically भी fit रहना है और आपको mentally भी fit रहना है इसका यह मतलब नहीं है दोस्तों कि आपको वहाँ पर दुड़वाएंगे या कुछ करेंगे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आपको कोई physical test वगरा नहीं होगा बस आपकी जो training होती है छोटी मोटी वही होगी तो यह आपको killer out हो गया होगा इसके बाद हम पात कर लेते हैं आपके बाद documents क्या क्या चाहिए documents के नाम पे आपको चाहिए एक पहला अधार card यह most important है आपको अभी आगे मैं बताओंगा कि क्यों important है दूसरा pen card तीसरा bank account चोथा police character certificate यानि कि PCC इस वीडियो में बात करेंग PCC भी कैसे apply करनी है पहले मैं आपको बता दूँ यह क्या क्या चाहिए चोथा अगर आप working है पहले से ही कहीं पर working है तो आपको वहां से NOC लेनी है और अगला बता दूँ आपको education certificate जैसे आपने eighth pass कियो तो आपके पास वो proof होना चाहिए residence proof होना चाहिए और age certificate होना चाहिए age का proof होना चाहिए अब देखे दोस्तो suppose कि यह आपने tenth pass कियो है तो उसमें भी age mention होते है तो आपका work करेगा residence proof में आपको rent agreement चाहिए या आपका बिजली का bill हो अगर आप दिल्ली में रहते हैं देखिए बहुत सारे सवाल यह थे मेरी कुछ वीडियो पे कि सार हम दिली से ब बहुत ज्यादा beneficial है चलिए देखते हैं आगे कि अब इसमें कैसे कैसे आपको करना है एक campaign चलाए जा रहा है दोस्तों दिल्ली में रेड लाइट ओन गाड़ी ओफ यह जो एक campaign है इसके तहत ही volunteer deploy के जा रहे हैं मैं आपको इस वीडियो में यह भी बताऊंगा कि आपकी deployment कह कहां कहां हो सकती है बहुत बुच्चों के सवाल थे कि सर इसमें deploy कहां होते हैं क्या work होता है और कैसे कैसे इसमें क्या होता है कि free save भी देनी पड़ती है तो यह वीडियो आपके लिए clear out होईगी अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं salary की salary कितनी मिलती है देखे इसमें यह वोलंटियर्शिप है वोलंटियर्शिप में जैसे कि आपको suppose कि यह deploy क्या जा रहा है मैं बता है तो कहां कहां deploy होते हैं जैसे कि SDM office, DM office, ADM, इनके आप PA या PSO या आप इनके offices में personal branch में deploy के जाते हैं DDMA में, disaster management में, Marshall बनके DTC में, महला क्लीनिक्स में, दिल्ली के जितने भी government offices हैं, वहाँ पे, दिली पुलिस के साथ भी deploy के जाते हैं, नाका बंदी पे, इन सब को यहाँ पे deploy के जाता है, अब आपको जो salary लेने का तरीका होता है, वो होता है 732 रुपे per day के हिसाब से, यह fluctuate होता रहता है, उपर नीचे थोड़ा होता रहता है, लेकिन आप 732 रु पे मिल रहे हैं, उसमें आपको क्या करना होगा, अपनी day to day की attendance बनवानी पड़ेगी, पर मंत की attendance बनवाई आपनों अपने office में देनी होगी, फिरमा से salary direct आपके account में रहेगी, जो आपने bank account starting में दिया था, उसी में आपकी salary आजाये करेगी, यह दोस्तों clear out हुआ, इसके बाद हम देख लेते हैं, आपकी जो dress वगेरा होती है, जब आपकी training हो जाते हैं, तो आपको dress खुद बनवानी होते हैं, वो आप बनवा सकते हैं, इसका कोई बहुत बड़ा issue नहीं है, अब दोस्तों chest height, tattoo वगेरा की बाद कर लेते हैं, दोस्तों कोई ऐसी clarification नहीं होती, कि आप बर सकते हैं, ये सब चीज़े देखी जाते हैं, जो belt service वगेरा होती है, जैसे दिली police हो गया है, आर्मी हो गया, इनमें ये सब चीज़े notice की जाते हैं, लेकिन ये volunteership है, तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं, आप सब लोग apply कर सकते हैं, अब दोस्तों इसमें देख लेते ह आपको दिली का residence proof चाहिए, आप दिली में कहीं भी belong करते हैं, किसी भी district में belong करते हैं, तो आप आसे apply कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है, अगर आपका आधार काड भार का है, और आप presently दिली में रह रहे हैं, तो उसका कोई issue नहीं, आप permanent address में अपना भार का address डाल सकते हैं, लेकिन जो presently दिली में रह रहे हैं, आपको more address आपको डालना होगा, समझ मैं दोस्तों, और जो present address होगा, उसी address पे, यानि कि दिली के address पे, दिली police के द्वारा ही PCC available होगी, PCC आपको करानी है, police character certificate आपको बनवाना है, वो दिली से ही apply करना है, apply करने का criteria में आगे दिखाऊ step by step बड़े ध्यान से समझना है, ये दोस्तों बात रही, इन सब चीजों की आपको क्या-क्या requirement चाहिए, civil defense का volunteer बनने के लिए, अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं, इसमें कि future secure है या नहीं है, बहुत बच्चों के सवाल थे, मेरी वीडियो पर बहुत जादा, तो हम ये दे चुकि है, तो ये एक second opinion हो सकता है, आप apply कर दीजिए और आप इसको देख सकते हैं as a job, क्योंकि बहुत से जो लोग हैं, वो काफी 10-10, 15-15 साल से भी लगे हो हैं आपे, तो उनको कोई problem अभी तक create नहीं हुई है, और आने वाले समय का कुछ बताया नहीं जा सकता, तो अभ अभी देखते हैं, कोवीड के उसमें काफी अच्छा काम किया है, उन्होंने दिली civil defense के volunteer है, हमारे केजरिवाल साब जो दिली के मुख्य मंतरी हैं, उन्होंने भी काफी appreciate किया है इनको, तो दोस्तों अब इसमें आगे हम आ जाते हैं कि आपको basically PCC के लिए apply कैसे करना है, फ पर click करने के बाद आपको अपनी email ID डालनी है, जैसे कि मैंने डाल रखी है, और यहाँ पर आपको email ID डालने के बाद एक verification code आपकी mail ID पर आएगा, और फिर आपको यह submit कर देना है, submit करने के बाद आपके सामने कुछ इस type का open हो जाएगा, यह दोस्तों आप अपने mobile में ही open अगर आप computer में करना चाते हो तो computer में कर लेना, second अब आपको यहाँ पर डालना है user type, अब आपको यहाँ डालना है individual, क्योंकि आप अपनी individual की करा रहे हो, आप अपनी organization की तो करा नहीं रहे हो, इसके बाद यहाँ पर आपको नाम डालना है, नीचे email ID डली हुई है, आपको अपना password generate करना है, अब तो मैं इसको कर देता हूँ दोस्तो, कि जो जो requirement यह मांग रहे हैं, उसको हम सफलता पूरवक करेंगे, और ध्यान रहे हैं दोस्तो, इसमें कोई भी mistake आपको नहीं करनी है, तो चलिए हम डाल देते हैं, जो जो requirement यह मांग रहे हैं, बिल्कुल अच् हम नहीं मांगा है, तो हम इसको connect कर देते हैं, इसको दोस्तो sign up कर देते हैं, अब sign up करने के बाद हमारा यह login sign up हो चुका है, इसके बाद हम यहां पे email ID डालनी है, जो हम ने email ID बनाई थी, तो हम यहांपे डाल देते हैं, अब यहां पर जो भी अब इने पासवर्ट डाला था वो डाल देते हैं इसके बाद यहां पर सिक्योर्टी कोड 7031 लोगिन कर देते हैं दोस्तों अब लोगिन करने के बाद आपके सामने डिरेक्टली यह उपन हो चुका है जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं अब इसमें क्या डालना है देखो उपर ही लिखा है पुलिस क्लियर एंड सर्टिविकट यानि की PCC अब इसमें क्या नाम डालना है इसके नीचे यहाँ पर नाम डालना है इसके नीचे दोस्तों सनोफ डोटर ओफ या वाइफ ओफ या तो अपने पिताजी का नाम जैसे सनोफ करोगे तो अपने पिताजी का नाम डालना है ठीक है दोस्तों अब नीचे यहाँ पर नाम आ जाएगा यहाँ पर पर्मनेंट एड्रस है आप वो डाल दीजिए इस पे ठीक है नेशनेलिटी इसको एड कर देना यहां से फिर नेशनेलिटी डालनी है इंडियन आदारकार नंबर डाल देना जो आपका पुलिस स्टेशन लगता है जहां पे आप रह रहे हैं प्रेजेंटली वो पुलिस स्टे है इसमें आपको डाल देना है इंप्लोईमेंट के लिए इंप्लोईमेंट के लिए डाल दोगे जैंडर डाल दोगे अब यहां पे देखो दोस्तों काफी इंपोर्टेंट है प्राइवेट ओर्गराइशन डिटेल नेम ओर्गराइशन यहां पे आप सिविल डिफेंस का डालोगे address उनका डाल दोगे जो भी district आपकी है दिली civil defense की phone number है तो ठीक है नहीं तो star नहीं लग रहा तो आप मड़ डालना इसके बाद criminal case detail no अगर आपके against कुछ नहीं चल रहा तो no कर दोगे इसको इसके बाद attach photo आपकी अपनी photo वो upload करनी है ध्यान रहे दोस्तो size matter करता है size less than 20 कवी 20 कवी से कम होना चाहिए उसके बाद select the document residence proof residence proof में आपको देखो आप आदार कार डाल सकते हो driving license डाल सकते हो election ID कार डाल सकते हो electricity bill डाल सकते हो passport डाल सकते हो telephone बिल डाल सकते हो present address का ध्यान रगना दोस्तों ये इन में से कुछ भी आपका present address का होना चाहिए और आप ये डाल सकते हो इसके बाद attach agency letter सबसे बड़ा सवाल यही था कि जो sir agency letter है उसमें क्या डालेंगे तो उसके लिए आपको डालना है ये इसका link मैं directly description में दूंगा आप direct click करना उसका print out निकालना इसको pen से भरना और इसको यहां से upload कर देना अब नीचे if tenant attach rent agreement अगर आप किराए पे रह रहे हो तो आप rent agreement भी upload कर सकते हो अब जैसे सपोज किजी आपके पास दिल्ली का कोई भी इन में से proof नहीं है भार का proof है तो आप क्या करोगे कोई भी डाल देना जैसे अजार काड आपके पास भार का आपने डाल दिया इसके बाद if tenant मतलब आपकर किराए दार हो तो आपको अपना rent agreement यहां पे चूज करके upload कर देना इसमें बाद में save करके pay now कर देना दोस्तो इसमें फिर जो जो queries मांगेगा आपको वो पूरी कर देनी है इसके बाद दोस्तो इसके बाद क्या आपकी कोशिश होती है जब आपको check करना होता है कि आपकी police verification का status क्या है तो आप कैसे check करोगे वो देख लीजिए अब आप अपनी screen पर देखिए यह PCC confirmation status यहां पर आप अपना PCC नंबर डालना नेम और सनोफ वगेरा डालोगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी PCC हो गई है या नहीं हुई है तो यह basic फंडा था police verification का अब जैसे police verification आपकी complete हो जाती है उसके बाद आपको क्या करना है कैसे apply करना है वो आपको मैं अभी दिखाने वाला हूँ यह नीचे description पर जागे direct apply कर देना online cafe पर जाने कोई जो तो नहीं आप mobile से घुद कर सकते हैं दूसरी बात जब आपकी police verification हो जाए 10 या 15 दिन का time लग सकता है क्योंकि police वाले उसको verify करेंगे और फिर आपको certificate issue कर देंगे उसके बाद आप e-district की website पर जाके जिसका link में description में दूँगा और अभी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे कैसे apply करना है आपको उस link पर click करना है फिर apply करना है अब दोस्तों आप आपको apply कैसे करना है description पर link दिया उस पर click क और इसके साथ साथ new user हो आप तो new user पर click कर देना उपर new user पर जब आप click कर दोगे तो आपसे यह details मांगेगा देखिए जैसे की registration form आ गया है अब यहां पर आपको अधार काड़ी डाल देना है अधार काड़ का आप यहां नंबर डालेंगे और register कर देंगे जब आप यहां पर सारी डिटेल डाल दोगे तो आपको email के थ्रूँ और message के थ्रूँ confirmation आएगी कि आपका user ID password ठीक है दोस्तों फिर आपको क्या करना है वो user ID password लेकर register user ID login में जाना है यहां पर आपको अपने user ID password डालना है जैसे कि मैं आपको डाल के दिखा देता हूं जो मैंने अभी बना लिए है तो अब हम इसमें डाल देते हैं अपना दोस्तों जब आप यह सारी अपनी चीजें डाल दोगे तो आपका यह login हो जाएगा कुछ इस परकार की display आपके सामने आ जाएगी यहां पर आप अपना नाम वगरा चेक कर सकते हो इसके बाद क्या करना है आपको आपको अपने apply online में जाना है और apply for services पर क्लिक कर देना है जैसी आप क्लिक करोगे तो आपके सामने सारे documents वगरा आ जाएगे कि आप ऐसे ऐसे इसको apply कर सकते हो यहां यहां जाके तो देखिए आप इसमें आपको search करना है सोला सीरियल नंबर देखिए enrollment as civil defense volunteer revenue of department का है इसमें apply करना है अब देखो दोस्तों काफी बच्चे मुझसे पूछ रहते कि इसकी last date क्या है तो आप कभी भी इसको भर सकते हैं आप इसकी परेशानी मत लीजिए कि सर इसकी last date निकल जाएगी PCC कराने में ऐसा बिल्कुल भी ने काफी time से open रहता है जैसे उनको recruitment जैसे district office में जैसे requirement आती है तो वो उस हिसाब से यहां से form उठाके उनकी PCC clear कर देते हैं और C form issue कर देते हैं और उनको recruitment के लिए आगे बुला लेते हैं तो अब हम क्या करेंगे apply कर देंगे apply पे click करने के बाद जो जो process आपको बता रहा हूँ वो काफी ध्यान से देखेगा अब देखे मैंने पहले से apply कर रखा था तो इसने मुझे बता दे कि आपने पहले से apply कर रखा अब हम इसको कैसे ठीक करेंगे तो अभी हम देखते हैं report में जाएंगे application submit status में ज रखी है तो अभी हम आगे देखते हैं इसमें custom और service pending submission में चेक करते हैं तो दोस्तों देखो याँ pending में आ गया तो हम इसको delete कर देते हैं अभी आपको दिखाने के लिए मैं इसको delete कर देता हूँ अब दुबारा मैं इसको apply करूंगा delete कर देते हैं इसको तो अब आपको दिखाने के लिए personally कभी आपके सामने भी ऐसी situation आ जाए तो आप यहां से delete कर सकते हैं apply for services करेंगे दुबारा 16 number serial number पर जाएंगे और apply कर देंगे अब देखे दोस्तों यहाँ पे जब apply करोगे तो यह आपके सामने ऐसे form open हो चुका है यह आप सारी अपनी details confirm कर सकते हो और आपको यह सारी details डालनी है जैसे कि आदार number डालना है father name name date over nationality present address present address आपको दिल्ली का डालना है बड़े ध्यान से समझेगा दिल्ली का ही होना चाहिए उसके बाद जो आपकी district पड़ेगी उसके बाद mobile number name of mother and spouse name अगर आप शाधी सुद ध्यान से चीजों को भरना है देखें दोस्तों यहाँ पर आप जैसा screen पर देख रहे हैं बड़े carefully भरना जैसे कि आदार number भरना आपको identification mark का मतलब है दोस्तों कि जैसे कहीं mark हो चैरे पे सरीर पे कहीं भी mark हो या eyebrow पे तो आपको mark mention करना है CVD police station जो आपका police station है occupation नाम अगर आप occupied हैं मतलब आप पहले से कहीं work कर रहे हैं तो उसकी detail डालनी है educational qualification वीकल है आपके पास yes or no do you have driving lessons yes or no आपके बाद driving lessons है उसके हाँ या ना कर दीजे blood group height weight देखिए height और weight आपको बता दू काफी बच्चों के सवाल तेस में कि height मेरी इतनी है या weight इतना है कमजोर हूं मोट रहा हूं तो आम मैं बर सकता हूं इसमें कोई भी ऐसी foundation नहीं है आपकी height कितनी भी हो आपका weight कितना भी हो आप इसको बर सकते हो इसके बारे में बड़े ध्यान से समझ लीजिए कोई चक्कर नहीं है कि कितनी भी हो ठीक है दोस्तो इसके बाद हम देखेंगे height weight हो गया chest हो है whether police verification completed यह दा हमारा main point दोस्तों यहाँ पे बच्चे बता रहे हैं कि yes or no अगर आपने police verification करा रखें तो yes करें नहीं तो no करें अब आप इसमें कर दोगे no क्यों काफी बच्चे कह रहे थे कि sir हमने तो वहाँ पे no कर दिया तो आप अगर no कर दोगे तो आपका phone वहाँ पे reject हो जाएगा फिर आपको problem face करनी पड़ेगी इससे अच्छा है आप पहले police verification कराईए फिर इसको yes कर दीजिए जब आप yes कर दोगे तो directly verification number जो वह certificate issue करते हैं उस पे number दिया होता है उसको करिए इसके बाद account जो आप दिल्ली का account होगा आपका उसकी detail डाली है या पे M.I.C.R. वगेरा next of kin detail of next of kin ये बच्चे पूछ रहेते कि sir kin को क्या बोलते हैं तो मैं आपको बता दू जो आपका nearby blood relative है या तो जैसे आप साधी सुदा है तो आपकी wife अगर आपकी साधी नहीं हो तो आपका भाई चोटा भाई या बड़ा भाई कोई भी है माता पिता जो भी है उन रेगुलरली चेक करते रहना है कुछ टाइम बाद ये आपका form accept कर लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे आपको intimate करेंगे कि आप वहाँ पर आ जाईए अगर आपके बाब message भी ना आए तो आपको क्या करना है nearby district office जाना है और रहा रेगुलरली कुछ कुछ